हिमाचल प्रदेश के डेपिटी मुख्यमंत्री मुकेश अग्निहोत्री इस वक्त हमारे साथ जुड़ रहे हैं उनसे बात की और समझने की कोशिश ये करते हैं कि हिमाचल में इस वक्त जो विकट हालात बने हैं उसको देखते हुए सरकार क्या कर रहे हैं अग्निहोती साब बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए मैं सबसे पहले आपसे पूछना चाहूंगा सर अभी राज्य में क्या हालात हैं सुभे से जो लगतार तस्वीरे सोचल मीडिया पर देख रहे हैं वो बहुत दराने वाली तस्वीर हैं देखे हिमाचल परदेश में ये मांसून की जो शुरुआती वारिशें हैं इसने पूरा तांडम मचा दिया है नदिया सारे खत्रे के मार्क से जो है उपर चली गई है और खास तोर पे कुलू बनाली जो हमारा एरिया है जो टूरिस्ट जहां पे सबसे ज़्यादा आते है वहां पे इस समय नदिया जो है पूरे उफान पर है पूरे रुदर रूप धरन किये हुए हैं और परशाशन हमने निर्देश दे रखा है सब लोग सडकों सडकों पे हैं लेकिन नुकसान बहुत हो रहा है कई पूल बैगे धैं गारियां बैग गई गई हैं और नदियां जो है कही जगा सड़कों पे आ गई है तो इसलिए ऐसा रोदर रूप जो है इसका कभी कवार आट-दस साल में एक वार आता है लेकिन इस वार बहुत तेज जो है पिछले 72 घंटे से लगातार बारिश की वज़ा से ऐसे हलाद पैदा हो गए हैं और कुलू में तो एक जगा अच्छे लोग फसे हुए हैं और इस समय उनको बाहर निकालना जो है मुश्किल हो रहा है क्योंकि अगर आर्मी की भी सर्विस ली जाए तब भी कल मॉर्निंग में ही ऑपरेशन हो सकेगा लेकिन कई पूल आपने देखा होगा कारें आप आपने अभी वीजिल दिखाई भ इस वार भी उस लेवल पर बेह रही हैं तो इसलिए इसकूलों को बंद करने के नदेश सरकार ने दिये हैं कुलों में तो पूरा ब्लैक आउट बता रहे थे कुछ देर पहले मरे आफिसर से बात हुई थी वो कह रहे थे कि कहीं पर कोई बिजली नहीं है और बहुत खंबे गिर गए हैं तारें गिर पड़ी हैं और जगह जगह ऐसे हालाच हैं चाहिए आप चंबा चले जाएँ वहार बहुत राभी का यही हल है पारवती नदी का बियास नदी का सौा नदी का और हर तरप जो है पानी लोगों के घृरों में घुश गया है तो बड़े पैमाने प इमाचल परदेश की मदद करेगा क्योंकि आप किन सरकार से भी कुछ मदद मांगी है क्योंकि यह जो तस्वीर है जैसे आप भी बता रहे हैं कुल्यू में समय बिजली नहीं है सडक मनाली के आसपास भी कई जगा पर लैंड्सलाइड भी है बह भी गई है तो क्या आप किन सर करकों का बहुत हो गया है मैं आपको बताओं कि जैसे जल शक्ति भीवाग को मैं देखता हूं तो 323 क्रोड रुपे का अकेले पानी भीवाग का हो गया है जी और आज हमारे बसीज का जैसे 878 75 बसीज आज हमारी जो है हमें उनका ऑपरेशन रद करना पड़ा हम उनको कि साथे 400 के आज पास बसीज जगा जगा रुकी पड़ी है क्योंकि उनको बाहर नहीं लाया जा सकता है तो इसी धंक से सडकों का नुकसान हुआ है पूलों का नुकसान हुआ है हर तर्फ नुकसान का मंजर आप देख रहे हैं और राजिया के पास अपने रिसोर्सिज लि ले किया था कि तीन दिन बहुत मुश्किल रहने वाले हैं हिमाशित प्रदेश के लिए उसको देखते हुए सर आपको लगता है कि थोड़ी और तैयारी हो सकती थी शायद नहीं अब हमारी तो अडिमिस्टेशन सारी जो है पोजी तरह गेर अफराए है और सारे आफिसर्ज मैं आपको बताुरू है अभी भी जहां पे हूँ हमारे डिप्टी कमिशनर और हमारे पाँचों सड़क पे हैं बारे बारिश के बाद जो सारे सड़कों पे हैं सारे के नीचे दबने से तो इसलिए लेकिन फिर भी कोशिश यह हो रही है कि जानी नुकसान ना हो और बिजली को हम रेस्टोर करके रख सकें पानी हम महिया करवा सकें और लोगों उसे कहा जा रहा है कि वो जो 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 तेज करंट का पानी बैरा है उसे थोड़ा दूरी बना के र और चेक करने के आपशक्ता है यह मुसीबत के दिन जब टल जाएंगे तो एक बार फिर से देखने के जरूत होगी कि नदी के बहुत आस-पास सड़के मकान इस तरीके से ना बनाये जाएं हमारी मंचल प्रत्रश सड़कार ने इस वारे में कॉल ली है ऱी नई सरकार बने है और हमने अभी विए इस वारे में पिली मंडल में भी हमने डिसकर्स किया कि नदीयों के आस-पास जो construction होती है इसको किस तंग से रोका जाए और थोड़ी दूरी बना के जो है उसको जो है काम करने की इजाज़त दी जाए तो हल ही में हमने इस पर कॉल लिये